नमस्कार, स्वागते आप सब्सक्ता, पिछले क्लास में हम आपके एकांखी विवाकसी जो दूसरी एकांखी है, प्रतिशोद, डॉप्टर राण अमर वर्मा का लिखा हुआ, उसको हम देख रहे हैं, तो यहां पे बार भी दो दिन से घर नहीं आया है, क्यूंकि उसके पित चला रहे हैं, अभी उसके ना आनी की वैसे, उसकी माना सुशिला बहुती दुखी है, और उसके ही बारी में बहुती चिंदित है, उसकी चिंदा को समाहा करने की हिए तो, श्रीदर बहुत कुछ उसे समझाने का प्रेतन करता है, कि आज आएगा एक नाएक दिन, क्यूं च श्रीदर के वज़े से भार्वी घर चोटकर चला गया है, तो उसके पाथ तो और ज़्यादा चिंदित हो जाती है, और ज़्यादा एक तरह से दुखी हो जाती है, जिसको देखकर पंडित श्रीदर भी थोड़ा माहिस होते हैं, और यह सोचने वेक्ते हैं, कि आप बहुत देर हो गई है, भार्वी को दूढ़ना चाहिए, वो भी एक तरह से चिंदित हो जाती है भार्वी के लिए, और यहाँ पे देखिए, श्रीदर पंडित भार्वी को डाटने का कारण ये था, कि भार्वी अहमकारी बन गया, अपने द्यान के बल्वूते पुरुस ने पंडित श्रीदर ने उसे ताड़ना दी थी, उसे एक तरह से मूर्ख साबित किया था, न्याली साबित किया था, जिसकी वैसे नाराज होकर भार्वी घर चुटके चला गया है, अभी श्रीदर को भी लग रहा है कि मैंने बहुत कुछ जादा कर दिया, और पत्नी के प्चन दे चुका है कि वो सभी जनपदों में जाएगा और भार्वी की खोज करेगा, तो यहाँ बीश में एक पांदर आती है, भारती नाम के विदूशी जो भार्वी के साथ शास्त्रा की लड़ाई करके पराजित पुच गी है, और भार्वी से इंप्रेसर है, भार्व वो भी एक तरह से माईश होती है, और बाद में शुशिला और शुशीला और सीपिलकर चली जाती है, फिर उसके पाद फिर से जादा वेकर और दुकी होने वारी शुशीला को देखकर पढ़नी शुवेही प्राथा काल ही वो अनेक जनपद में जानी की बात करके, शुशी शान्त हो जाओ वाता और किस तरस प्रकुटी शान्त है वैसे शान्त हो जाओ तो शुशिला यहां पे देखिए क्या कहती है मैं शांत हूँ, शर्थ से मुझे भ्रह्म हुआ की मेरा कभी आ गया है, यहाँ पे एक तरह से शर्थ उता है एक दर्माजे का, और उसे लगा की भार्वी आ गया है, इसलिए वो एकदम से चोग पड़ती है, शिर्द समझाता है कि यह हवा का जोके से शर्थ हुआ है, करता है, वैसे दर्माजार खट बटाता है, चिर्द, तुम्हारा भार्वी कल अवश्या आ जाएगा, तुम शांत हो, देखो प्रकुरती भी कितनी शांत है, तुम शांत हो, देखो कितनी प्रकुरती शांत है, वैसी शांत हो, तुम्हारा भार्वी कल लोट कर आ जाएगा मैं शांत कैसे रहूँ चुप अवश्य रह जाओंगे पर अंदो शांत नहीं रह सकती मैं शांत कैसे रहूँ चुप अवश्य रह सकती हूँ लेकिन शांत नहीं रह सकती सुशिला मैं बहुत दुखी हूँ तुमारे दुख को देखकर तुम्हारे दुख को देकर मैं बहुत दुख हो गया हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि मैंने बहुत पड़ी गल्दी कर ली कि भार्वी को अप्मानिक करके मुझे नहीं करना चाहिए था मैंने धर्ड अउसे दिया लेकिन सजा तुम्हें मिल रही है और आगे यदि तुम्हें अशात हो तो मैं अब ही तुम्हारे पृत्र को खोजने के लिए जाता हम अगर तुम इतनी अशात हो तो अभी मैं जाता हूँ रात्री में कि भार्वी को दूण के लागाओ, सुशिलाव वापे देखिए, वो भी चाहती नहीं है, कि पती राप बढ़कें, वो क्या कही रहे हैं, अंदकार में वो कहां मिलेगा, रापती के समय काँ मिलेगा, अंदकार में कहां कहां दूणेगा आपँ, प्राता कर जाएए, कि तुम मेरी प्रात्न के लिए, इसके बाद उसकी ताड़ना, उसको निंदा करना, उसकी निंदा करना छोड़ दीजिए, वह बंडित है, वो ऐसा दुबारा नहीं करेगा, वो बंडित है, दुबारा इसी करती नहीं करेगा, उसको बोलना छोड़ दीजिए, तब जाकर शेदर असलीयत बताता ह कि उसने डाडा क्यों सुशिला मैं आज तुमें एक बात पताओ भार्वी आज संसार का सर्वशिष्ट महा कभी है दूर दो देशों की देशों में उसकी समात्ता करने का किसी में साहस नहीं है उसकी पार्डित देखर मुझे हार्दिक प्रसंता होती है उसकी पार्डित देखर है मुझे बहुत कुशी होती हार्दिक प्रसंता मतलब है बहुत कुशी कि भार्वी के मन में धीरे धीरे अहंकार स्तान पाता जाना मैंने जब यह देखा कि पार्डिते के साथ साथ धीरे धीरे उसके मन में अहंकार भी स्तान कर रहा है अहंकार भी तान पाता जहरा है तो मैं चाहता हूं कि भार्वी और भी अधिक पांडित्ते और माहा कभी बने मैं चाहता था कि वो और भी बड़ा माहा कभी बने पांडित्ते स्तापित करें पर अहंकार उन्नती में भाले करें हमेशा यह बात यादर प्लीजे कि कभी भी आपके अंदर है मैं मेरे से ही मैं ही कहकर अहंकार उपत नहीं होना है कभी नहीं आना है यह बात यह शब्द है वाक्त के में पिरोकर कभी भी नहीं बोलना है कि मेरे से सब कुछ है मैं नहीं किया मेरे से ही सब कुछ हो रहा है यह क अहंकार की बात है क्योंकि मनुष्य निमित है करता दरता वूपर वही सब कुछ है उसको एक तरह से निराकर करके अपनी उपर सभी कुछ लेकर कहते है ना वह आहंकार होता है और यह आहंकार जब होता है तो सजा वश्मृति आपकी अनुनती कोने लगती है तो यहां पर उनती के अंदर भादक क्या है उसका अहंका है जो उसके उनती को रोकने वारा था मैं उस अहंकार पर आंकुष रखना चाहता हूँ मैं गया करना चाहता हूँ उस अहंकार पर आपको शरकना चाता हूँ इसलिए मैंने उसको ताड़ना दी जिसे अपने पांडिती का अभिमार हो जाता है वो अधिक उनती नहीं कर सकता जिस वेक्ती को अपने पांडिती पर अहंकार या पांडिती पर अभिमार अभिमा नेनी कि वो भी एक तरह से अंकारी है वो उत्पन हो जाता है तो अधिक दिर तक उन्नती नहीं पा सकता यही कारण है कि समय समय पर उसे मैं मूर्क अध्यानी कहता हूँ यही कारण है कि मैं उसे समय समय पर उसको डाटता रहता हूँ उसको मूर्त और अध्यानी कहता रहता हो ताकि वो अंदर से कमजोर मैसुस करे और अपने पाण्डिते को और उजागर खटने का प्रयाद कर सके और यहाँ पे भी आपको कहना चाहूँ का कि किसी को एक्दम से शवाशी यास है यंड तक सवाशी नहीं दे सकते होशय करते रहेंगे तो अपने आपने ही होशय महा होशय समझ करें महा होशय समझ करें वो एक तरह से क्या करेगा हंकार में डूब जाएगा तो यहाँ पे देखें प्रसंश्चा तो सभी करते हैं किन्तो अधिकारी से निंदा भी होनी चाहिए प्रशंसा तो सब करतें तेकिन अधिकार एक तरसे अधिकार युक्त वेक्ती से निंदा भी होनी चाहिए आप कोई वेक्ती नौकरी कर रहे हैं नौकरी के दोरान आप प्रशंसा ही नहीं पातें आपर सम्भानी नहीं पाते बलकि एक तरह से दाड़ना भी होती है आपकी क्योंकि वहाँ पे आपकी बदोन्यति के लिए आपको थोड़ा डाड़ खाना अवश्यक है तो आगे यहाँ पर और एक वात्य में कहता है कि मैंने चाता अंदकार के कारण मेरा पुत्र उन्नती मेरा पुत्र का उन्नती रूप जाए मैं नहीं चाहता कि अहंकार के कारण उसकी उन्नती रूप जाए, मेरे पुत्र की उन्नती रूप जाए, ताकि इच्छा देके क्या है, कि वो महा कभी बने, महा स्रेश्ट रूपती बने, लेकिन अहंकार पढ़तर है, नीचे ना ले, इसकी वैसे उसने डाटा, अपने पुत और जादा महाँ ओज़र है, न सुशिला, सुरे एंकम से अस्चर चत Vy lightning, क्या कहा में प्रश्ट नखुस थी, नहीं चाहता कि अहंकार के कारण मेरे पुत्र की उन्नती रूप जाए, मैं नहीं चाहता कि अहंकार के कारण मेरे पुत्र की उन्नती रूप जाए, फिशने इंखिए सुषिला के सामने हो गहता है ता वजा ता सुषिला को सब्सक्राइब मैं आथा है कि स्रीदर असल में क्या है कियो उसने उसके पुत्र को टाटा सुषिला तो जो आप मेरे लाल ऊपर प्रमद प्रकट करते हैं किया वो सच्चा नहीं है क्या जो आप क्रोध प्रकट करते हैं डाड़ते हैं या वो सच्चा क्रोध नहीं है सेदर अनू मात्र भी नहीं यहीं कि अनू यहीं कि बहुत भारिक कण को कहते हैं अनू जो दिखाई नहीं देता, उसके मात्र भी नहीं कहे रहे हैं, आर्था उससे भी कम या उससे भी बढ़ा कुछ भी नहीं है, मेरे अत्रत उसका डाटने का इरादा ही नहीं है, उसके पर क्रोध होने का इरादा ही नहीं है, इस क्रोध में पुत्र की प्रती मंगल कामना चुप हो और भी एशर्फ्री बने यही कारण था कि मैं उसको डाड़ता था तो यहां पे जानने के बाद इतना सब कुछ जानने के बाद सुशिला एक तरह से शांग हो जाती है और कहती है कि आप कितने माहान हैं मैं कितना आपको गलत समस्ते रही तो यहां पे मैं रूत रहा हूं क कल क्या होगा इसके बाद क्या होगा किस तरह से भार्वी की खोजो की यह हम लोग कल के अधिया में लेखने के कल फिर मिलते हैं धन्यवाद